Hello friends, welcome back to my channel yasmeen's kitchen hub. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी restaurant style chicken Barbeque बनाने की रेसिपी। इस मज़ेदार से Chicken Barbeque को हम सिर्फ घर में मौजूद मिर्च मसालों से ही बनाकर रेडी करेंगे। अलग से हम इसमें कोई भी बारबेक्यू मसाला या कोई और मसाला नहीं ऐड करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और जूसी हमारा Chicken Barbeque बनकर रेडी होता है। इसे हम बनाकर रेडी करेंगे चारकोल पर। चारकोल यानी हम इसे बनाएंगे कोयलों पर। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम जूसी हमारा चिकन बनकर रेडी होता है। चलिए देखते हैं किस तरह से हम इस मज़ेदार से Chicken Barbeque को बनाकर रेडी करेंगे। तो इस मज़ेदार Chicken Barbeque को बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका मसाला रेडी करेंगे। मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम दही ले ली है। दही हमें इसके लिए बिना पानी वाली चाहिए। अगर आपकी दही में पानी है तो आप उसे थोड़े टाइम के लिए कॉटन के कपड़े या स्ट्रेनर पर रख दीजिए, उसका सभी एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा, फिर आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए। इसी के साथ में मैंने यहाँ पर थ्री टेबल स्पून अदरक और थ्री टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट लिया है। इन्हीं के साथ में मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून कच्चे पपीते का पेस्ट लिया है। कच्चे पपीते का पेस्ट आप ज़रूर ऐड करें, इससे हमारा चिकन सॉफ्ट और जूसी बनकर रेडी होता है। चिकन में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ पाउडर मसाले। टू टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, वन टेबल स्पून गरम मसाला, one and half table spoon नमक ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे black pepper powder, three tablespoon chaat masala add करेंगे। इसी के साथ में हम यहाँ पर वन टेबल स्पून चिकन मसाला ऐड करेंगे। आप किसी भी अच्छी कंपनी के चिकन मसाले का इस्तेमाल कर लीजिए, ये ऑप्शनल है, आप ऐड करना चाहें तो ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें रेड फूड कलर ऐड करेंगे। रेड फूड कलर ऐड करने से हमारे चिकन में बहुत अच्छा कलर आएगा। सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही और लहसुन के साथ में। इसके लिए हम इन्हीं मसालों का इस्तेमाल करेंगे। इसमें हम कोई फ्राई प्याज या टमाटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये देखिए सभी मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे छः से सात लेमन का जूस। छः से सात हमने लेमन लिए थे, उसका हमने पहले ही जूस निकाल कर रेडी कर लिया था, वो ऐड कर देंगे। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लेमन जूस ऐड करने के बाद हमारे मसालों में बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पाँच से छः table spoon cooking oil. Cooking oil add करने के बाद मसाले को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए प्यारा सा हमारा मसाला बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी ऐड करने से चिकन में हमारी बहुत ही प्यारी खुशबू और टेस्ट आएगा। मिक्स कर लेंगे इसे। मसाला हमारा रेडी हो चुका है, इसे हम रख देंगे साइड में। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। यहाँ पर हमने ले लिया है फाइव के जी चिकन। चिकन को मैंने अच्छे से वॉश कर कर एक से डेढ़ घंटे के लिए स्ट्रेनर पर रख दिया था ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। जब चिकन हमारा ड्राई हो गया, इसका सभी एक्स्ट्रा पानी निकल गया, तो चिकन के सभी पीसेस में मैंने इस, इस तरह से सभी पीसेस में कट लगा लिए हैं, क्योंकि ये बड़े-बड़े पीसेस हैं। इसमें हमने कट लगा लिया है। कट लगाने से सभी चिकन में हमारे अंदर तक मसाला चला जाएगा। अब हम इसे हाथों की हेल्प से अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे। एक पीस उठाएंगे हम और उसे हम अच्छे से मसाले में कोट कर लेंगे।
अच्छे से हमें चिकन पर मसाला लगाना है ताकि जो हमने चिकन में कट लगाए हैं उसमें अंदर तक मसाले का फ्लेवर जाए। ये देखिए, इसी तरह से हम सभी चिकन पर मसाला लगाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हाथों की हेल्प से हम सभी चिकन पर मसाला लगाकर रेडी कर लेंगे। जो हमने कट लगाए हैं उसमें भी हमें अच्छे से मसाला लगाना है। सभी चिकन पर हमने मसाला लगाकर रेडी कर लिया है। चिकन हमारा मैगिनेट हो चुका है। मैंने इसमें फूड कलर ऐड किया था, लेकिन मैंने ग्लव्स नहीं पहने थे तो मेरे हाथों पे फूड कलर लग चुका है। अगर आप चिकन में फूड कलर ऐड करें तो आप हाथों पे ग्लव्स ज़रूर पहनें, नहीं तो आपके हाथों पे भी फूड कलर लग जाएगा। अब हम इसे एक बर्तन में सेट कर देंगे। क्योंकि मेरे पास टाइम है तो मैं चिकन को पाँच से छः घंटे के लिए मैगिनेट करूँगी। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए भी मैगिनेट कर सकते हैं। चिकन तब भी आपका बिल्कुल परफेक्ट, सॉफ्ट और जूसी बनकर रेडी होएगा, क्योंकि इसमें हमने कच्चा पपीता ऐड किया है। कच्चा पपीता ऐड करने से आपका चिकन सॉफ्ट और फ्लेवरफुल बनकर रेडी होएगा। इसे हम कवर कर कर पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। ये देखिए, पाँच से छः घंटे के बाद चिकन हमारा अच्छे से मैगिनेट हो चुका है। चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस पर। चारकोल को मैंने पहले से ही रेडी कर कर रख लिया था। अब आप कोई भी इस तरह का स्टैंड ले लीजिए। स्टैंड पर हम ऐड करेंगे चिकन के पीसेस। और चिकन के पीस ऐड करने के बाद इस चिकन को हम स्लो हीट पर अच्छे से सेक लेंगे। अगर हमारी हीट ज़्यादा हो गई तो चिकन हमारा जल जाएगा। ये देखिए, सभी चिकन हमने स्टैंड पर ऐड कर दिया है। चिकन को हम एक साइड से अच्छे से सेक लेंगे। जब हमारा चिकन एक साइड से अच्छे से सिक जाए तो हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए, एक साइड से हमारा चिकन अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे पलट लेंगे। दूसरी साइड से भी हम चिकन को सेक लेंगे अच्छे से। जब तक हमारा चिकन रेडी हो रहा है तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। इस पॉइंट पर हम चिकन पे हल्का सा बटर या ऑयल लगा देंगे ताकि चिकन हमारा ड्राई ना हो। फ्रेंड, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें, वो आपकी तरफ से इनाम होता है हमारे लिए। ये देखिए, दूसरी साइड से भी चिकन हमारा अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे पलट लेंगे और इसे हम एक मिनट के लिए और सेक लेंगे। एक मिनट के बाद सुपर टेस्टी और जूसी हमारा चिकन बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं चिकन का हमारे कितना प्यारा लुक आया है। मैं आपको एक चिकन का पीस तोड़कर दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी हमारा चिकन बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी है, अंदर तक इसमें मसाला है। मेरी इस रेसिपी से आप एक बार Chicken Barbeque ज़रूर बनाकर ट्राई करें। अगर आपको चिकन की इस तरह की कोई और रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा, मैं इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। ऐसी ही यूनिक रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।